कहिए कैसे हैं आप? बच्चों के स्ट्रेस को कैसे दूर करें? स्ट्रेस बच्चों में आम तौर पर पेरेंट्स की यही सोच होती है कि बच्चे, बच्चों में किस बात का स्ट्रेस होता है? स्ट्रेस तो हम बड़ों में होता है, बच्चों को तो हम अच्छी शिक्षा दे रहे हैं, अच्छा खाना पीना दे रहे हैं, उनकी अच्छी स्कूलिंग करा रहे हैं, उनको किस बात का स्ट्रेस है? स्ट्रेस तो हम बड़ों को है। ऑफिस जाना है, घर के दस काम है, दस चिंताएं हैं, बच्चों को किस बात का स्ट्रेस? तो बच्चों को भी स्ट्रेस होता है। उनके मूड से, उनके बिहेवियर से पता लग जाता है कि बच्चों को स्ट्रेस है। जैसे आपने भी कई बार, आप पेरेंट्स ने भी कई बार नोट किया होगा, जैसे कुछ भी काम कर रहे हैं तो चिड़चिड़ कर रहे हैं, मना कर रहे हैं, रूठ रहे हैं। पढ़ाई की बात करो तो कभी पेट दर्द हो रहा है, कभी सिर दर्द हो रहा है, कभी नींद आ रही है, अलग-अलग चीज़ें होती हैं ना, ये रिफ्लेक्ट करती हैं कि उनको टेंशन है, कि वो स्ट्रेस में है। तो ज़रूरत है इस बात की समझने की और उनके स्ट्रेस को दूर करने की। तो किस तरह से किया जाए, मैं आपको नौ बातें बता रही हूँ कि हम बच्चों के स्ट्रेस को किस तरह से दूर कर सकते हैं। देखिए, सबसे पहली और सबसे ज़्यादा ज़रूरी बात यह है कि आप स्ट्रेस को खुद ही कम करें। आप पेरेंट्स अपने स्ट्रेस को कम करें, उनके सामने तो कम से कम ना दिखाएं। बच्चों के सामने आपने जैसे आप जो सोच रखते हैं कि स्ट्रेस तो हम बड़ों को होता है, बच्चों को क्या, वो जो आपको जो स्ट्रेस है ना, जो स्ट्रेस पेरेंट्स को है ना, वो बच्चों के सामने रिफ्लेक्ट हो जाता है, वो कहीं ना कहीं सामने आ जाता है, आप शो कर देते हैं। और ये एक तरह का ना जो स्ट्रेस होता है, ये कंटेजियस होता है, जैसे संक्रमण रोग होता है वो होता है ये, कि एक को हुआ स्ट्रेस, फिर दूसरे को, फिर तीसरे को, फिर चौथे को, घर के मेंबर्स को होता चला जाता है। देखिए, मैं बताती हूँ अपनी बात क्लियर करने के लिए कि किस तरह से मैं इसको कंटेजियस बोल रही हूँ। तो जैसे एक फैमिली है, फादर, मदर और बच्चे फैमिली में रहते हैं। हस्बैंड आते हैं ऑफिस से, थके हारे आते हैं, और वाइफ उनके रूम में जाती हैं, पूछती हैं कि क्या लाऊं आपके लिए, चाय, ठंडा क्या लोगे? अभी मेरे से बात मत करो, अभी मेरे को थोड़ी देर अकेला छोड़ दो। वो पूरी तरह ना ऑफिस से स्ट्रेस लेके आए हैं, तो अभी मुझे बात मत करो, अभी अकेला छोड़ दो, जाओ तुम। तो वो बाहर आ जाएगी, दरवाज़ा भड़ाम से बंद करते हुए बाहर आके बैठ जाएगी। इतने में बच्चा आएगा उसके पास कि चलो मम्मी खेलते हैं, मेरे से बात मत कर अभी, मेरे को थोड़ी देर अकेला छोड़ दे, जा तू कर ले जो कुछ करना है, ये मदर कहेगी। अब वो क्या करेगा, वो बच्चा अपने रूम में जाएगा, वहाँ उसका छोटा भाई खेल रहा है, वो किसी बात पे ऐसे ही खुश हो रहा है या चिल्ला रहा है, कुछ भी कर रहा है वो, तो तू चुप हो जा, तू बहुत शोर मचाता है, दुखी कर रखा है तूने। तो ये चीज़ क्या हुई, हस्बैंड से वाइफ में, वाइफ से बच्चे में। तो वही मैं कह रही हूँ कि जब हम स्ट्रेस घर में लेके आते हैं ना, तो एक जने को होता है, वो स्ट्रेस पूरे लोगों को हो जाता है। इसलिए कोशिश ये करनी चाहिए कि हम स्ट्रेस ना रखें। स्ट्रेस चलो हो भी जाता है तो कम से कम बच्चों के सामने उसको शो ना करें।
क्योंकि बच्चे भी बहुत ज़्यादा दिल को लगा लेते हैं कोई भी बात, तो बच्चों के सामने इस तरह की अपनी फीलिंग्स को शो नहीं करना चाहिए। फिर दूसरी बात जो पेरेंट्स को करनी चाहिए वो ये कि नहीं करनी चाहिए, वो ये कि बहुत ज़्यादा उम्मीदें नहीं लगा के रखनी चाहिए। मतलब एक तो होता है कि चलो बच्चा अच्छा पढ़ रहा है, उसको सारी चीज़ें समझ आ रही हैं, क्लियर हो रहा है उसको, सारे जो भी डाउट्स हैं पढ़ाई से रिलेटेड अगर मान के चलो तो सारे डाउट्स क्लियर हो रहे हैं तो अच्छी बात है। पर हम ये उम्मीद लगा तुमने तो 99% लेने ही है, तुमने तो क्लास में फर्स्ट आना ही है, सेकंड तो तुमने आना ही नहीं है कभी, इस तरह की सोच तो बच्चों को ना बहुत ज़्यादा कई बार डाउन भी कर देती है, वो बहुत ज़्यादा ओवर करने लगते हैं। उससे क्या होता है कि कहीं ना कहीं उनकी लाइफ में स्ट्रेस बैठ जाता है। इसी का ही मैं एक एग्जांपल बताती हूँ, काफ़ी टाइम पहले की बात है कि जैसे पेरेंट्स उम्मीद लगा के बैठे होते हैं कि अच्छे मार्क्स आएंगे, बहुत अच्छे आएंगे, फर्स्ट आएगा, टॉप करेगा, और एक सब्जेक्ट नहीं हर सब्जेक्ट में ये होता ही है, ये उम्मीदें लगा के रखते हैं। तो एक बच्चा था, जैसे उसकी रिपोर्ट कार्ड मिली, उसके मार्क्स अच्छे नहीं आए, तो वो स्कूल से घर तो आ गया पर घर के अंदर नहीं गया, वो कहीं पे छिप के बैठ गया। शाम तक चिंता हो गई कि बच्चा कहाँ गया, बच्चा कहाँ गया, ढूंढ मच गई। फिर एंड में बहुत लेट जब पता लगा वो तो घर के पीछे ही छुप के बैठा हुआ है डर के मारे, क्योंकि रिपोर्ट कार्ड में साइन कराने थे और उसकी हिम्मत नहीं थी साइन कराने की। तो जब वो बाहर आया, उससे पूछा, तब उसने बताया। तो ये ही स्ट्रेस होता है। तीसरा पॉइंट इसमें आता है कि गलती होने पर उनको मारे पीटे नहीं। कोई भी गलती हो गई बच्चे से, मान लीजिए कोई टॉय टूट गया तो बहुत बहुत गुस्सा करेंगे, पिटाई करेंगे, या फिर स्कूल में कोई अपनी वाटर बॉटल भूल गया, चलिए मान लीजिए कि अपना टिफ़िन भूल गया, वाटर बॉटल भूल गया, तो बहुत गुस्सा करेंगे। इतना गुस्सा करते हैं कई बार तो हाथ भी उठा देते हैं, पिटाई कर देते हैं। तो बच्चे में एक अनजाना सा भय बैठ जाता है। जबकि ऐसे में क्या करना चाहिए, बच्चों को समझाना चाहिए कोई बात नहीं, गलती कर ली, इस बार आपने गलती कर ली, आगे से मत करना। एक बार, दो बार, और अगर वही गलती रिपीट होती है फिर तो देखिए फिर अलग तरीके से समझाना पड़ेगा, पर इस तरह से कि भाई हमने हाथ ही उठाना है, मारना ही है और गलत भाषा का यूज़ करना है, अपशब्द बोलने हैं, उससे क्या होगा, उससे वो रिफ्लेक्ट क्या होगा कि वो स्ट्रेस में चला जाएगा। तो कहीं ना कहीं पेरेंट्स को भी इस बात का ख्याल रखना चाहिए कि हमें जब गलती हो रही है तो कोई बात नहीं, उसको आराम से समझाना है। अगर दूसरी बार भी होगी, देखिए छोटा बच्चा है, थोड़ा समय तो लगता है, कोई झूठ बोलना शुरू कर दिया, चोरी करना शुरू कर दिया, तो थोड़ी सी पेरेंट्स को पेशेंस रख के उसको आराम से समझाना है, बजाय एकदम से तू तड़ाक करने के या हाथ उठाने के। फिर इसमें चौथा पॉइंट आता है कि जो बच्चों की डेली रूटीन है, जो उनका शेड्यूल हम पेरेंट्स ही बनाते हैं ना कि इस समय ये करना है, इस समय ये करना है, जैसे सुबह उठना है, फिर स्कूल के लिए भागना है, फिर आना है, फिर ट्यूशन जाना है, फिर उसके बाद एक हॉबी क्लास ज्वाइन कर रखी है, वहाँ जाना है, फिर दोबारा एक और ट्यूशन है, वहाँ जाना है, फिर उसके बाद होमवर्क करना है घर आके। बहुत ज़्यादा ओवरबर्डन नहीं करना। एक उनका शेड्यूल बना रहे हैं ना, तो ये हमारी रिस्पॉन्सिबिलिटी है, ये पेरेंट्स की रिस्पॉन्सिबिलिटी है कि बहुत अच्छा सा बनाएं। कैसे कि जो हम शेड्यूल बना रहे हैं उसमें बच्चे का खेलने का टाइम भी पक्का ही होना चाहिए। बहुत ज़रूरी है उनको थोड़ा सा फिज़िकल एक्सरसाइज, भागना दौड़ना। सिर्फ बैठे रहेंगे, पढ़ते रहेंगे पढ़ते रहेंगे तो एक टाइम ऐसा आता है कि ब्रेन भी काम करना बंद कर देता है, वो भी थक जाता है बुरी तरह से। तो उनकी एक्टिविटी होनी चाहिए, फिज़िकल एक्टिविटी। फिर उसके साथ साथ नींद भी बहुत ज़रूरी है। हम जैसे सुबह होते ही जल्दी उठो, स्कूल के लिए लेट हो रहे हैं, स्कूल से आ रहे हैं, जल्दी उठो, जल्दी खाना खाओ। कितनी बार हम बोलते हैं जल्दी जल्दी खाना खाओ, ट्यूशन पे जाना है, लेट हो रहे हो, जल्दी जल्दी खाना खाओ, जल्दी जल्दी सो जाओ। अब कोई कंप्यूटर थोड़ी ना है बॉडी कि जल्दी से आंखें बंद की और नींद आ गई। तो इतना ज़्यादा तो स्ट्रेस हम पेरेंट्स क्रिएट कर देते हैं बच्चों की लाइफ में। उनको बिल्कुल इजी होके चलने दें। हम अ, असल में प्रॉब्लम पता कहाँ आती है, जब हम कंपैरिजन करने लगते हैं। अरे उनके बेटे ने, जैसे शर्मा जी के बेटे ने तो स्विमिंग सीख ली और ये इसको तो आती नहीं है, इससे कल ही ज्वाइन करा दें। हमारे जो पड़ोस में ऊपर रहती हैं, ऊपर वाली मंजिल पे मिसेस जैन रहती हैं, उनकी बिटिया तो गिटार बहुत अच्छा बजाती है, इसको तो कुछ भी समझ नहीं है। मतलब अ, बच्चे के हिसाब से उसकी जो जिस चीज़ में वो कैपेबल है, जिस चीज़ में उसका इंटरेस्ट है, उसके हिसाब से तो पेरेंट्स टोकें या कहें तो तो समझ आता है। जैसे एक बच्चे को गाना ही नहीं आता, उसकी आवाज़ में कोई लय नहीं है, कोई अच्छी आवाज़ भी नहीं है, और उसको फोर्स करें तो गा गा गा, तो अगर है, अगर आपको लग रहा है कि इसकी आवाज़ बहुत सुरीली है, या उसके जो टीचर हैं वही कहते हैं कि अगर थोड़ी सी इसके ऊपर मेहनत की जाए तो इसकी आवाज़ बहुत अच्छी हो सकती है, तो तो अलग बात है। पर उसकी आवाज़ ही अच्छी नहीं है और उसको फोर्स कर रहे हैं, क्यों? क्योंकि आपके जो रिश्ते में है उनकी लड़की या उनका लड़का बहुत अच्छा गाता है, इसलिए ये भी बने सिंगर। तो ऐसे नहीं करना चाहिए। ये चीज़ें जो है ना, ये बच्चों में बहुत स्ट्रेस पैदा करती हैं। फिर इसमें पांचवा पॉइंट आता है कि बच्चों का स्ट्रेस दूर करने के लिए उनको अच्छी-अच्छी कहानियाँ सुनाई जा सकती हैं। कहानियों में देखिए, पहले तो ना हम क्या करें कि बच्चे को जैसे स्ट्रेस में है तो चलो थोड़ा सा नहा लो। जैसे हमने ये ध्यान रखा है कि चलो नींद भी पूरी हो रही है, हम डाइट भी अच्छी दे रहे हैं, बच्चा खेल भी रहा है, फिर भी उसका थोड़ा सा जा नहीं रहा, तो उसको ना थोड़ी देर बोलो कि नहाओ आप, आराम से नहाओ, मतलब टाइम लगा के नहाओ, तो वो चीज़ भी बहुत रिलैक्सिंग होती है। नहाने के बाद जब वो आएगा, फिर बेड पे लेटेगा, तो आप उसको कहानियाँ सुनाओ। कहानियाँ जैसे होता है ना, बहुत प्यार से उसके सिर पे, बालों पे हाथ फेरते हुए उसको बोलो कि आंखें बंद करो और इमेजिन करो। इमेजिन करो जैसे पहाड़ की कहानी है, बहुत ऊंचा पहाड़ है, वहाँ ठंडी ठंडी हवा चल रही है, वहाँ खूबसूरत पेड़ लगे हैं, चिड़िया चहचहा रही हैं, अलग अलग उसको इमेजिनेशन करने दीजिए।
फिर एक समुंदर का किनारा है, वहाँ पे खूब सारे नारियल लगे हैं, अलग अलग चीज़ें हैं ना, और इंटरेस्टिंग कहानियाँ बना के कि वहाँ पे एक प्यारी सी लड़की रहती थी। तो कहानियों के माध्यम से इस तरह से बच्चों का स्ट्रेस थोड़ा सा अटेंशन डाइवर्ट की जा सकती है। या फिर हम इंटरेस्टिंग से ब्रेन गेम्स, बहुत फनी से इंटरेस्टिंग से, जिसमें ब्रेन की एक्सरसाइज भी हो और मन भी बहुत लगता है, बहुत मज़ा भी आता है। इस बारे में तो मैंने एक दो वीडियोस भी बनाई हैं, मैं नीचे उनका लिंक दे रही हूँ, वो भी ज़रूर देखिएगा। तो ब्रेन गेम्स आप अपने हिसाब से भी बना सकते हैं, पर यह है कि इस तरह से अटेंशन डाइवर्ट करके ना बच्चा थोड़ा सा अच्छा फ्रेश फील करता है। तो जैसे ब्रेन गेम्स हो गए और अलग-अलग तरह की स्टोरीज हो गई, क्विज हो गई, थोड़ा सा ना अटेंशन डाइवर्ट करके बच्चे को अच्छा महसूस होता है। फिर इसमें नेक्स्ट पॉइंट आता है कि अगर बहुत ज़्यादा टीवी देख रहा है, बहुत ज़्यादा कंप्यूटर कर रहा है, तो थोड़ा सा कम। ये नहीं है कि बंद कर दो, तुम तो होमवर्क करते नहीं हो, पढ़ाई करते नहीं हो, दो दिन के बाद चार दिन के बाद से एग्ज़ाम शुरू हो रहे हैं, टीवी बंद। टीवी बंद किया, केबल का कनेक्शन ही कटवा दिया, केबल वाले को मना कर दिया भैया बंद कर दो। ये चीज़ें भी बहुत, तो ना बच्चे को अंदर ही अंदर लगने लगता है कि एग्ज़ाम्स तो एक बहुत बड़ा, एक एग्ज़ाम ही स्ट्रेस है। तो इस तरह से तो नहीं करना, केबल वगैरह कटवाने की कोई ज़रूरत नहीं है। आप टाइम टेबल बनाएंगे तो उसमें देखने का टाइम रख दीजिए। बच्चा थोड़ा सा ना एंटरटेनमेंट थोड़ा सा चाहिए होता है पढ़ाई के बीच में, चाहे बड़ा हो चाहे छोटा हो, कोई भी हो, थोड़ा बहुत एंटरटेनमेंट, हंसी, लाइट लाइट सा मूड करना बहुत ज़रूरी होता है। हम अलग-अलग तरीके से कर सकते हैं, बच्चों को सुला के कर सकते हैं, बच्चों को खेलने भेज के कर सकते हैं, कैसे भी करके, पर ये बहुत ज़रूरी है कि बच्चे का थोड़ा सा एंटरटेनमेंट हो। पर हम ये सोच रखें कि केबल को ही कटवा देंगे, वो चीज़ नहीं करनी। जैसे उसकी कोई फेवरेट कार्टून है तो वो टाइम फिक्स कर लिया है कि हमने पाँच से साढ़े पाँच या छः से साढ़े छः बजे तक टीवी देखना है, बस। एक वीडियो गेम का टाइम फिक्स कर दिया कि इतनी देर ही वीडियो गेम खेलना है। बहुत ज़्यादा देखते हैं और कई बार कुछ ऐसे सीरियल्स चल रहे होते हैं, लड़ाई मार धाड़ वाले, गुस्से वाले, खून खराबे वाले, तो बच्चों के बहुत बहुत सॉफ्ट हर्ट होता है, बच्चों का बहुत कोमल दिल होता है कि भाई ज़्यादा देखेंगे तो थोड़ा सा अच्छा नहीं रहेगा, उनको ही स्ट्रेस होगा, इसलिए। फिर इसमें सातवां पॉइंट आता है कि बच्चे का स्ट्रेस दूर करने के लिए, बच्चे का तनाव दूर करने के लिए ना पेरेंट्स को समय समय पर बच्चे से पूछते रहना चाहिए। अब पूछेंगे कैसे? पूछेंगे तब जब हम बच्चे के साथ समय बिताएंगे, टाइम स्पेंड करेंगे। इसलिए सारी बात देखिए घूम फिर के यही आती है कि बच्चे के साथ टाइम स्पेंड करना, समय बिताना बहुत ज़रूरी है। देखिए हम एकदम से तो पूछ नहीं सकेंगे एक पुलिस ऑफिसर की तरह या एक सीआईडी की तरह, बताओ तुम्हें स्ट्रेस क्यों है, क्या हुआ, तुम किस लिए ऐसा मुंह बना लेते हो, तुम पढ़ते वक्त तुम्हें क्यों नींद आने लगती है, बताओ बताओ बताओ। ऐसे नहीं होता।
बिल्कुल आराम से, जब बच्चा खेल रहा हो, जब बच्चा खा रहा हो, बातों बातों में कि क्या हुआ था, ऐसे ना हम डायरेक्ट बच्चे से नहीं पूछ सकते कि एकदम से कि बताओ बताओ। उससे आ, क्या होता है कि बच्चे को क्या पता है कि स्ट्रेस क्या होता है, बताओ तुम्हें किस बात का स्ट्रेस है, उसको क्या पता है कि स्ट्रेस होता क्या है। उसको तो ये पता है कि उसको जब ये काम कर रहा है उसको अच्छा नहीं लगता, बस। मैं आपको एक बात बताऊं, बहुत टाइम पहले की बात है, जैसे मैं इसी बारे में एक आर्टिकल लिख रही थी तो बहुत बच्चों से पूछ रही थी कि आपको क्या करना अच्छा नहीं लगता और क्यों, इस तरह से पूछ रही थी मैं। तो एक लड़की ने बोला मुझे ना पार्क जाना अच्छा नहीं लगता। तो थोड़ा सा मेरे को हैरानी हुई, मैंने कहा पार्क जाना अच्छा नहीं लगता, पार्क तो बढ़िया है, क्यों अच्छा नहीं लगता? कहते शाम को ना मम्मी मेरे को ड्राइवर के साथ पार्क भेजती है, मुझे अच्छा नहीं लगता, ड्राइवर के साथ अच्छा नहीं लगता। तो देखिए बच्चे, जो मैं बात कर रही हूँ ना कि बहुत बहुत सॉफ्ट होते हैं, पेरेंट्स को ना बहुत चीज़ें ध्यान में रखनी चाहिए। देखिए पहली बात तो यही आती है कि दूसरा नाम है पेशेंस, पेरेंट्स का दूसरा नाम पेशेंस है, बहुत संयम रखना चाहिए और बच्चे के साथ समय बिताकर उसकी फीलिंग्स को जानने की कोशिश करनी चाहिए, उसके एंगल से सोच कर समझने की कोशिश करनी चाहिए, बहुत ज़रूरी है। बच्चे बहुत मासूम होते हैं, इसलिए उनकी केयर भी बहुत अच्छे से करनी चाहिए। जब भी मैं इस बारे में बात करती हूँ ना, एक कहानी अक्सर मेरे जहन में आ जाती है। ये कहानी मैंने पहले भी एक बार सुनाई है एक वीडियो में, पर जब भी उस कहानी के बारे में सोचती ही हूँ ना तो जैसे होता है ना गूज बम्स, रोंगटे खड़े हो जाते हैं, ऐसे हो जाता है। तो मैं आपको सुनाती हूँ वो कहानी, बिल्कुल दो मिनट की छोटी सी कहानी है, पर इससे ये पता लगता है कि बच्चे कितने इनोसेंट होते हैं। होता यह है कि एक आदमी होता है, उसकी वाइफ की डेथ हो जाती है, तो वो उसका बच्चा होता है चार साल का, उसको ये लगता है कि अकेला ना फील करे मदर की वजह से कि मदर नहीं रही, तो वो दूसरी शादी कर लेता है। तो शादी करने के कुछ दिन के बाद वो अपने बेटे के पास जाता है, उससे पूछता है बेटा आपको अपनी नई मम्मी कैसी लगी? तो बेटा बहुत ही मासूमियत से, बहुत ही मासूमियत से जवाब देता है कि पापा जो मेरी पुरानी मम्मी थी ना वो तो बहुत झूठी थी, नई मम्मी तो बहुत सच्ची है। तो फादर को बहुत हैरानी होती है, कहते हैं ऐसे कैसे कह रहे हो, क्या बात लगी आपको बताओ तो। तो कहता है जब पहले वाली मम्मी थी ना, मैं ऐसे ही मम्मी से नाराज़ हो जाता था, लड़ाई झगड़ा करता था, तो मम्मी कहती थी तेरे से बात नहीं करती, तेरे को खाना नहीं दूंगी। और थोड़ी देर बाद वो मेरे से बात भी करने लगती थी, मेरे बालों पे हाथ भी फहराती थी, मुझे बहुत प्यार भी करती थी और अपने हाथों से खाना भी खिलाती थी। तो झूठी हुई ना। और नई मम्मी, नई मम्मी बोलती है तुम बहुत शरारत करते हो, तुम बहुत ख़राब बच्चे हो, तुमको खाना नहीं दूंगी। और दो दिन हो गए उन्होंने खाना नहीं दिया।
है ना कितनी सच्ची। और जो फादर थे ये सुन के एकदम सन रह गए। तो कहने का मतलब यही है कि बच्चे बहुत इनोसेंट होते हैं, बच्चों की केयर बहुत अच्छी तरह करनी चाहिए, बहुत सोच समझ कर, बहुत कूलली, बहुत पेशेंस के साथ। फिर इसमें आठवां पॉइंट आता है कि बच्चे की अटेंशन को डाइवर्ट करते रहना चाहिए। अलग-अलग तरीके हैं, जैसे हमें कोशिश ये करनी चाहिए कि बच्चों को खुश रखें, बच्चों के चेहरे पे स्माइल आए, चाहे तो कोई उनके लिए सरप्राइज़ कोई पार्टी रख दी, चाहे बच्चों का कोई बहुत ख़ास दोस्त है उसको घर पे बुला लिया, वो भी एकदम सरप्राइज़, या फिर बच्चे की पसंद का खाना बनाया कि बताओ तो आज मैं क्या बना रही हूँ, नहीं नहीं बताओ बताओ, <laughs> ऐसे करके कोशिश ये करनी चाहिए कि बच्चा खुश रहे। वो स्ट्रेस जो है ना वो उसको टच भी ना कर पाए, स्ट्रेस से बिल्कुल उसको दूर रख के उसकी पसंद का काम उससे पूछ के, जैसे कई बार होता है कि ना एक प्लांट ले आए घर पे और बच्चे की ड्यूटी लगा दी कि इसको आपने ही बड़ा करना है, देखते हैं इसमें कब तक फ्लावर्स आएंगे। प्लांट लगा दिया या गमले में लगा दिया, या चिड़िया के लिए पानी रखना है, देखते हैं कि कब चिड़िया आके पानी पीना शुरू करेगी, रोज़ रखना है। मतलब हमें इस तरह से बच्चे में अच्छी आदत डालनी है। फिर या किसी की हेल्प करनी है, किसी की हेल्प, जैसे कोई ज़रूरतमंद है, कोई घर के आगे आया है, कोई बहुत गरीब है, किसी के पाँव नहीं है, हाथ नहीं है, तो उनकी हेल्प, या कोई आ, काम वाली बाई है, उसका बच्चा है, या उसको कोई कपड़ा चाहिए तो अपनी कोई कपड़े पुराने हो गए तो चलो वो दे दिए बच्चे के हाथ से। बच्चे को बोलिए कि आप दीजिए, आप अपना कोई पुराना खिलौना दे दो, इसके पास कोई खिलौना नहीं है। इस तरह से देंगे ना, जब हम सिखाएंगे ना ये आदतें बच्चों को देने की, तो भी स्ट्रेस कम होता है। पर ये भी नहीं है कि ज़बरदस्ती देना है कि नहीं ये खिलौना दो उसको, वो रो रहा है, चिल्ला रहा है, वो बेचारा अगला स्ट्रेस में ही नहीं है, वो ये बात सुन के स्ट्रेस में आ गया। तो ये चीज़ भी नहीं करनी कि नहीं नहीं ये तो देना ही देना है, ये खिलौना आपके पास नहीं होगा, ये इसको दे दो, ये इसको दे दो, ऐसे नहीं करना, ज़ोर ज़बरदस्ती नहीं करनी, प्यार से देने के लिए सिखाना है। और जो चीज़ पुरानी हो गई, जो लग रहा है कि अब हम यूज़ नहीं कर रहे क्योंकि हमने नई ले ली, तब तब करके। और इसमें फिर नाइन्थ पॉइंट आता है कि बच्चे को हग करना है, बहुत प्यार करना है। जैसे एक तो होता है हमने उसके साथ समय बिताना है, उसकी सारी फीलिंग्स को सुनना है, शेयर करनी है, उससे बहुत सारी बातें शेयर करनी है, और उसको एक हग देना है, प्यार भरा हग। जब हम ऐसे उसको हग कर लेंगे ना तो सारी नाराज़गी, हम कितनी बार देखते हैं ना कि बच्चा एकदम से गिर गया, चोट लग गई, तो मदर्स क्या करती हैं, पेरेंट्स क्या करते हैं, एकदम से उसको ना गले से लगा लेते हैं, बस बस बस। ये ये चीज़ होती है। हम जब हग करते हैं ना बच्चे को तो उसका जो स्ट्रेस है वो ख़त्म हो जाता है। तो हग करने में दिक्कत क्या है? देखिए बहुत खूबसूरत सा रिश्ता है बच्चों का और पेरेंट्स का, बहुत केयर करनी चाहिए, ख्याल करना चाहिए। ये जो परिवार है ना, परिवार का दूसरा नाम क्या है? परिवार का दूसरा नाम प्यार ही है। बच्चे की खूब केयर करनी चाहिए। किस लिए आए स्ट्रेस उसके पास, दूर दूर तक नहीं फटकना चाहिए स्ट्रेस।
पूरी केयर करनी चाहिए, ख्याल रखना चाहिए, बहुत अच्छा रिलेशन, बहुत अच्छा रिश्ता बना के रखना चाहिए बच्चों के साथ। हम बोलते हैं ना, मैंने कहीं पढ़ा भी था कि ना, जैसे होता है ना, जीवन में रिश्ते बनाने बहुत ज़रूरी होते हैं, जीवन में रिश्ते होने, रिश्ते बनाने बहुत ज़रूरी होते हैं, पर रिश्तों में जीवन है ये ज़्यादा ज़रूरी है। जो हमने रिश्ते बनाए हुए हैं उसमें जीवन है कि नहीं, और जीवन डालने के लिए हम क्या करेंगे? जीवन डालने के लिए हम उनकी केयर करेंगे, हम उन्हें प्यार करेंगे। बहुत ज़रूरी है, बहुत ज़रूरी है। ये चीज़ें पेरेंट्स को समझनी ही चाहिए। वैसे आप बताइए, पेरेंट्स होने के नाते आप किस तरह से जब बच्चा स्ट्रेस में होता है किस तरह से हैंडल करते हैं आप? ज़रूर बताइएगा, आपके कमेंट्स का मुझे इंतज़ार रहेगा। तो कल फिर मिलूंगी, तब तक स्माइल भी रखिए और पॉजिटिव रहिए और पॉजिटिव सोचिए और बच्चों को स्ट्रेस से दूर रखिए। और हाँ, अगर आपने मेरा ये यूट्यूब वाला चैनल सब्सक्राइब कर लिया तो आपका बहुत बहुत और बहुत सारा धन्यवाद। नहीं किया तो प्लीज़ कर लीजिएगा। और ना सब्सक्राइब करने के बाद इसमें जो एक बेल का बटन है ये भी दबा दीजिएगा, ताकि जब भी जैसे मैं कोई वीडियो अपलोड करती हूँ आपके पास नोटिफिकेशन या मैसेज आ जाए। और अगर आपको ये वीडियो अच्छा लगा, आपको लगता है कि किसी और पेरेंट के भी ये काम आ सकता है, तो प्लीज़ आप इसको शेयर भी कर लीजिएगा। ठीक, बाय।